चलिए बात Nalagarh की करते हैं, जहां पर निजी बस चालक और परिचालकों ने 26 नवंबर को हड़ताल की चेतावनी दी है। वहीं निजी बस चालक और परिचालक की यूनियन की तरफ से बैठक का आयोजन किया गया। इसके चलते मीडिया को जानकारी दी गई कि निजी बस चालक परिचालक यूनियन के सदस्यों का कहना है कि केंद्र सरकार आम आदमी पर हमला कर रही है, देशी और विदेशी पूंजीपतियों को बहुराष्ट्रीय कंपनीज के लिए काम कर रही है। बैठक में फैसला लिया गया कि केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ 26 नवंबर को पूरे हिमाचल प्रदेश के साथ साथ औद्योगिक क्षेत्र के निजी बस चालक परिचालक हड़ताल पर रहेंगे। तो केंद्र सरकार के खिलाफ ये मोर्चा खोला है। आपको बता दें कि चालक और परिचालक का आरोप है कि केंद्र सरकार जो है जन विरोधी फैसले ले रही है, इसी के खिलाफ 26 नवंबर को देशव्यापी प्रदेशव्यापी आंदोलन छेड़ा जाएगा।